हालो फ्रेंड्स वेलकम टू कूल कंटेंट बॉक्स चैनल दोस्तों आज मैं आप सबको 2 रुपए कॉपर निकल एक स्मार्क सिक्क का जानकरी देने वाला हूं यह सिक्का पहले से रेर है पर यह मत सोचिये रेर सिक्का हमको किदर मिलता है यह रेर सिक्का अभी भी मिलता है आ कुछ दिन से बहुत कीमती होते जा रहे हैं फर एक्जामपल 1954 का वन रुपी सिक्का जो है निकल का वह सिक्का हमको सिक्स मांस पहले तक पंदरा सो से आटरा सो तक वैल्यूश्मेट रहता है अचाना कि यह 6 महिने में वह सिक्का का वैल्यूश्मेट बढ़ गये 3000 पार कर लिए दोस्तों यह 2 रुपे सिक्का भी सेम है बहुत जल्दी यह सिक्का का वैल्यूश्मेट बढ़ जाएगा वीडियो देखनी के बाद आपके पास यह सिक्का है या नहीं मुझे comment किरके बताए अब तक collect नहीं किया तो जरूर collect करने का कोशिश कीजिए हमारा चैनल किससे सिक्का और currency notes करिता नहीं बेचता नहीं अगर कोई हमारा चैनल नाम पर आप से किसी माजिम से भी कोई भी contact करके आप से आपका personal जनकर या फिर आपका पैसा पूछा तो बिल्कुल मत दीजिएगा इतना केने पर भी देने से आपी जिमेदार है याद रखिए दोस्तों दोस्तों यह दो रुपए copper nickel सिक्का हमको आवर से ऐसा नजरा आता है आशोका लाइन आकुरुती में हैं डेका कोनल शेप में रहते हैं दोस्तों यह वीडियो यह सिक्का का एक अलट समझ के अलट कीजिए क्यूंकि यह कोपा निकल सिक्का स्मार्क सिक्काओं का अवैलिबिल्टिक कम होते जा रहे पर्टिक्लरली एक मिंट का है मैं एक्स्प्लेन करता हूं attriplane reservation हम देखने से इस पर हमको चैत्रपती शिवाजी इंग्लीश और हिंदी में मींट किया गया यह भी देख सकता है 1999 दोस्तों इस पर हमको चैत्रपती सिवाजी का पिक्चर भी हम देख सकता है सिक्क है तो जरूड किसमेंट का है चेक कीजिए हाइदरपास का सिक्क्र रेर सिक्क्र है दोस्तों और यह सिक्क का वेलिबल्टी भी आज सकल कम होते जा रहे हैं क्योंकि ब्रिफ से हमको मिंटिंग नहीं होता तो जितना हमको आम चलंड मैं उतना मेसे कम करना पड़ता है इसलिए जरूर किजिए और यह सिक्का का वर्तमान मार्केट एस्टमेट वाल्यू कि कंडिशन के उपर डिपेंड करता है 500 से 700 तक रहता है और मुझे विश्वास से यह सिक्का का वाल्यू इस्टमेट फिचर में जरूर बढ़ जाएगा आप लोग किजिए यह वीडियो और यह वीडियो का जानकर क्यासा लगा मुझे कॉमेंट करके बताएए वीडियो पसंद आए तो लाइक किजिए और शेर किजिए हमारा चैनल सब्सक्रेब करके बेल आइकान दवाएए